नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे Oi Pulse के बारे में और Sensibull के बारे में। दोस्तों मेरे पास कमेंट आया था जब मैंने लॉन्ग बिल्डअप और शॉर्ट बिल्डअप वाली वीडियो पोस्ट किया था, तो लोगों ने मेरे से पूछा था सर क्या हमें Oi Pulse पर जाना चाहिए, क्या सर हमें Sensibull पर जाना चाहिए, इसका एक वीडियो बनाओ। तो गाइस ये वीडियो आपके लिए है, आपके लिए बना रहा हूँ। तो कहना चाहता हूँ वीडियो को आप एंड तक वॉच कीजिएगा और कहना भी चाहता हूँ इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर मैं आ चुका हूँ Oi Pulse के प्लान पर। आप चेक करोगे तो यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, 1499। अगर मैं इसमें जीएसटी इंक्लूड करता हूँ तो कहीं ना कहीं 1700 से लेकर 1800 रुपये होता है। ये आपको गोप्रो देता है वन मंथ के लिए, ठीक है ना। कंपैरिजन बताऊंगा मैं आपको। इसमें क्या देता है, Straddle & Strangle Chart देता है, ठीक है। Connecting Dots देता है, इसका मतलब ये होता है कि वीवेप नीचे है, सुपर ट्रेंड ऊपर है, ये Connecting Dots देता है, ठीक है। ये साथ में Trading View Chart देता है, Open & High Strategy देता है, फ्यूचर एनालाइज देता है, Option Chain देता है, Options Premium देता है कि आप Options Premium को चेक कर सकते हो, ठीक है ना। VIX and index crossover देता है, मतलब VIX जो होता है अपना इंडिया VIX एंड इंडेक्स जो होता है उसका क्रॉस ओवर देता है। आपको पता है कि दोनों अपोजिट चलते हैं, अगर VIX ऊपर जा रहा है तो मार्केट नीचे गिरती है और VIX नीचे आ रहा है तो हमारी मार्केट ऊपर जाती है, ठीक है। Option OI Analysis Chart ये आपको देता है, Options Multiple OI Chart ये आपको देता है, ठीक है। अगर आप इसका सिक्स मंथ के प्लान पर जाते हो तो क्या मिलता है, ये तो सारे आपको मिलते हैं, ठीक है। प्रो वाले सारे वर्जन आपको मिलते हैं, साथ में 320 Strategy आपको मिलती है। इसका मतलब ये होता है कि आपको तीन बजकर बीस मिनट पर ये बताया जाता है कि कल मार्केट में क्या होगा, मतलब पुट चलेगा या कॉल चलेगा, जिसे हम बोलते हैं BTST, ये आपको देता है। बट इसमें जो BTST की जो एक्यूरेसी का वो कहीं ना कहीं मैंने देखा है सिक्सटी परसेंट से ऊपर है, मतलब फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ऊपर है। अच्छे BTST यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, ठीक है। साथ में गाइस यहाँ पर ही देता है आपको OSPL signal. इसका मतलब ये होता है अगर आप स्कैल्पिंग करते हो तो ये आपको सिग्नल प्रोवाइड करता है फ्यूचर चार्ट पर, मतलब निफ्टी का चार्ट, बैंक निफ्टी का चार्ट, ठीक है। फिर Morning Trade Strategy आपको देता है O S P L, जो स्कैल्प सिग्नल देता है, मतलब अगर मैं बात करता हूँ तो निफ्टी में 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस और 30 पॉइंट का टारगेट, ठीक है ना, ये आपको सिग्नल देता है, ठीक है। बट मैंने यूज नहीं किया है, आपको आगे तक बताऊंगा, ठीक है ना। चलिए अब गाइस यहाँ पर होता है एक वन ईयर का, ये आता है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। अगर आप इसको अट्ठारह परसेंट जी एस टी इंक्लूड कर दोगे तो पड़ जाता है पंद्रह हज़ार रुपये, ठीक है। ये सारे आपको मिलते हैं, थोड़ी बहुत यहाँ पर जो आपको एडवांस मिलती है, ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है, जो सिक्स मंथ वाला प्लान होता है वही आपको इसमें मिल जाता है। चलिए अब बात करते हैं कि Sensibull क्या देता है। देखो Sensibull पर आते हैं, ये आपको बारह महीने का पैसा लेता है पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये। अगर आप इसमें जीएसटी मिला दोगे तो सात आठ हज़ार रुपये होता है। और यहाँ पर सेल चल रही है और ये आपको चौबीस मंथ का चार्ज करेगा दस से बारह हज़ार रुपये। तो अगर मैं बात करता हूँ कि Oi Pulse plus Sensibull, सस्ता कौन सा है, Sensibull अपन को सस्ता देखने को मिल रहा है कि सस्ते प्लान अपन को Sensibull देता है, ठीक है। अब यहीं पर आ जाते हैं, ठीक है।
गाइस मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि हमको किस पर जाना चाहिए। अगर आप बिगिनर हो, क्या क्या आपको चाहिए मैं आपको प्रॉपर बताने वाला हूँ, तो कहना चाहता हूँ एंड तक पहुँच के जगह, ठीक है। अब गाइस देखो, Options Chain आपको यहाँ पर मिलता है और आपको पता है गाइस सेंसिबल का Options Chain बहुत ही अच्छा है, ठीक है। Open इंटरेस्ट आपको मिलता है, ये फीचर गाइस मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, वो आपको आगे बताऊंगा। मल्टी स्ट्राइक वाई ये फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। आईवी चार्ट को मिलता है, F I D I data अपन को मिलता है, ये डेटा ये जो होता है उस वहाँ पर ही मिलता है, ठीक है। इसके अंदर आपको मिलता है टेक्निकल सिग्नल आपको मिलता है, ठीक है। गाइस इसका जो यहाँ पर आप चेक कर रहे हो option chain and open interest analyse and multi strike OI, ये गाइस ये तीनों फीचर मेरे फेवरेट फीचर हैं जो मैं इनको भी यूज़ करता हूँ, ठीक है। और साथ में गाइस सेंसिबुल्स आपको देता है वर्चुअल ट्रेड करने का मौका, मतलब आप एक पेपर ट्रेड कर सकते हो, आप अपनी स्ट्रेटेजी को ट्राई कर सकते हो। जो हेजिंग वाली स्ट्रेटेजी होती है यहाँ पर कि आप बुल पुट स्प्रेड करो, कॉल पुट स्प्रेड करो, ये सारी स्ट्रेटेजी होती है यहाँ पर आप वर्चुअल ट्रेड में कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पर आप अपनी खुद की ऑप्शन स्ट्रेटेजी बना सकते हो, अगर आपको हेजिंग करना है किस तरीके से करना है वो आप बना सकते हो। ईजी ऑप्शन आपको देता है, स्ट्रेटेजी विजार्ड आपको ही देता है, ठीक है। अब गाइस कहीं ना कहीं इसमें सारी चीज़ इंक्लूड है, बट यहाँ पर एक चीज़ इंक्लूड नहीं है जिसे मैं बोलता हूँ long buildup, short buildup, short covering. ये आपको नहीं देता है, ये आपको अपने ऑप्शन चार्ट को देखते हुए समझना पड़ता है। इसकी वीडियो मैंने बना, मैंने बना दी है, लॉन्ग बिल्डअप क्या होता है और शॉर्ट बिल्डअप क्या होता है, शॉर्ट कवरिंग क्या होती है, उसकी वीडियो की लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा, ठीक है ना। तो ये आपको सीखना पड़ता है, तब जाके आप खुद आइडेंटिफाई कर पाओगे कि यहाँ पर लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है या शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है। पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है क्योंकि अपन को चीज़ याद नहीं रहती है, ठीक है। अब यहीं पर आ जाते हैं और उसके फीचर के बारे में बात करते हैं, ठीक है। आप ये Options Chain देख सकते हो, ठीक है। मैं यहीं पर Options Chain लगा देता हूँ, ये Options Chain यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। यहीं पर आते हैं Oi Pulse पर, ठीक है। हम यहाँ पर आप उसका Options Chain दिखा देता हूँ, ठीक है। कहाँ पर है Options Chain, ये यहाँ पर है। कंपेरिजन कर लेते हैं, ठीक है, यहीं पर आ जाते हैं। अब गाइस देखो ये क्या है, आपको एक शीट दिख रही होगी, एक्सेल शीट आप समझ सकते हो। यहाँ पर आपको प्रॉपर डेटा दिखाता है इस तरीके से, ये रेड और ये ग्रीन, ये यहाँ पर चेक करके दिखाता है कि यहाँ से ये निकला हुआ है, ठीक है। शॉर्ट कवरिंग हो रही है, लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है। ये लॉन्ग बिल्डअप क्या होता है इसकी वीडियो बना दी है, वो वीडियो आप चेक कर लेना, ठीक है। ये शॉर्ट बिल्डअप ये यहाँ पर थोड़ा अच्छा बन जाता है यार, यहाँ पर लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, यहाँ पर शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, ये अपने लिए यहाँ पर अच्छा होता है, ठीक है। बट यहीं पर आते हैं सेंसिबल पर, तो यहाँ पर आप चेक करोगे एक खाली Options Chain यहाँ पर दिखता है और यहाँ पर परसेंटेज दिखते हैं कितना परसेंट यहाँ पर कम हुआ और इतना परसेंट यहाँ पर इंक्रीज हुआ है, ठीक है। फिर यहीं पर आते हैं Open इंटरेस्ट। गाइस ये फीचर मुझे बहुत ही शानदार लगता है, चेक करोगे इससे क्या पता चलता है। देखो ये कि यार कहाँ पर कितना कॉल राइटिंग और कहाँ पर कितना पुट राइटिंग है। एक चार्ट मिलता है आपको, चेक करोगे, एक जैसे टावर होते हैं ना वो मिलता है, जैसे यहाँ पर कॉल ये आप चेक करोगे इस तरीके से, फिर ठीक है ऊपर आते हैं तो यहाँ पर जब मार्केट ओपन होता है तो यहाँ पर एक लाइन यहाँ पर रहती है कि आप इस तरीके से यहाँ पर ऊपर नीचे कर सकते हो, ठीक है ना, ये यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। अब यहीं पर आते हैं Oi Pulse पर क्या मिलता है। तो वैसे जो मेरा फेवरेट फीचर है मैं आपको बताता हूँ। मैं क्या करता हूँ, मान के चलो मैं बैंक के निफ्टी में ट्रेड कर रहा हूँ, ठीक है। मैं आता हूँ बयालीस हज़ार पाँच सौ वाली स्ट्राइक प्राइस पे, ठीक है। अब चेक करोगे यहाँ पर होता है कॉल, यहाँ पर होता है पुट। क्या दिखाता है कि यहाँ पर लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई है, मतलब यहाँ पर लोगों ने जो पोजीशन बनाई थी लास्ट में वो अपनी पोजीशन को बुक कर लिया, मतलब अनवाइंडिंग कर लिया, समझ रहे हो ना। यहाँ पर दिखाता है शॉर्ट कवरिंग। ये फीचर गाइस बहुत ही तगड़ा फीचर है, वो फीचर भी अच्छा है और ये फीचर भी अच्छा है। और आपको लास्ट में बताऊं किसके साथ में आपको जाना चाहिए, ठीक है ना। और यहाँ पर आप चेक करोगे शॉर्ट कवरिंग दिखाता है, शॉर्ट कवरिंग, लॉन्ग बिल्डअप। अब ये इसकी वीडियो मैंने बना दी है, वो चेक कर लेना, ठीक है ना। तो ये आपको दिखाता है, इसका फ़ायदा क्या होता है। इसका फ़ायदा ये होता है यार कि जब लॉन्ग बिल्डअप बन रहा है, अपन भी बाई कर रहे हैं कॉल को, तो अपन को कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं मैं जिस तरफ पोजीशन बना रहा हूँ वहाँ पर भी लोग पोजीशन बना रहे हैं, तो ये अपन को थोड़ा कॉन्फिडेंस देता है कि हाँ डेटा मेरे फेवर में जा रहा है, ठीक है। जब अगर आप सेलिंग भी करते हो तो शॉर्ट बिल्डअप, जैसे शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, इसका मतलब क्या होता है कि यहाँ पर बिल्डअप बना है, मतलब कॉल को शॉर्ट किया है, तो जो ऑप्शन सेलर है उसके लिए भी काफ़ी अच्छा Oi Pulse अच्छा हो जाता है, ठीक है। फिर यहीं पर आ जाते हैं, आप चेक करोगे यहीं पर आते हैं। अब यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर एफ आई और डी आई डेटा यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर Oi Pulse का एफ आई और डी आई डेटा आपको चेक करवा देता हूँ, ठीक है, जस्ट वेट, ठीक है। यहाँ पर तो गाइस यहाँ पर इस तरीके से आपको डेटा मिलता है, आप चेक करोगे, आप चेक कर सकते हो गाइस। बट यहाँ पर Oi Pulse में एक फीचर बहुत ही शानदार है जो Oi Pulse खुद देता है। क्या है आप चेक करोगे, यहाँ पर आप चेक कीजिए, ये एफ आई डेटा है, ये प्रो डेटा है। मतलब इसका मतलब ये होता है कि प्रो ट्रेडर भी यहाँ पर बेरिश है और जो एफ आई है वो थोड़ा बुलिश है। आप चेक करोगे हर पर्टिकुलर पॉइंट पे फ्यूचर स्टॉक पर बुलिश है, फ्यूचर इंडेक्स पर बुलिश है, फिर आप चेक करोगे कॉल पुट में यहाँ पर बेरिश है। तो ये फीचर यहाँ पर अच्छा होता है, बट Sensibull को बुरा नहीं कहेंगे। आप चेक करोगे ये बहुत कुछ देता है, आप चेक कर सकते हो। कॉल्स में यहाँ पर ये बताता है कितना लॉन्ग बना है, कितना शॉर्ट बना है, कितना लॉन्ग बना है, कितना शॉर्ट बना है, मतलब कॉल को कितने, कितना लॉन्ग किया, मतलब बाय किया, कितना शॉर्ट किया है, कितना लॉन्ग किया है, कितना बाय किया है। साथ में आते हैं और यहाँ पर आपको दिखाता है कि टोटल कॉल राइटिंग कितनी और टोटल पुट राइटिंग कितनी हुई। ये फीचर भी वहाँ पर Oi Pulse में भी है, ठीक है। फिर यहीं पर आते हैं तो ये सारा डेटा आप चेक कर सकते हो, ये डेटा वहाँ पर ही मिलता है। आप चेक करोगे तो सिमिलर डेटा है, मिल जाता है सब जगह, ठीक है। अब यहीं पर आ जाते हैं गाइस, यहाँ पर एक चीज़ बहुत ही अच्छा है जो मुझे बता देता हूँ कौन सा। यहीं पर आते हैं, चेक करोगे आप, एक वर्चुअल ट्रेड आप कर सकते हो, ठीक है ना। स्ट्रेटेजी बिल्डर, स्ट्रेटेजी विजार्ड, ठीक है।
अब गाइस इसमें क्या होता है, आपको प्रॉपर स्ट्रेटेजी मिल जाती है। अगर आप हेजिंग करते हो ना, ऑप्शन सेलर हो आप, तो मैं कहूँगा कि आप सेंसिबल को लो, आप सेंसिबल को लो, आपकी बहुत हेल्प होगी अगर आप ऑप्शन सेलर हो, अगर आप हेजिंग करते हो तो। अब यहाँ पर बात आ जाती है, अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आप Oi Pulse पर जाओ। उसका मैं बताऊँ उसका फ़ायदा क्या है। देखो ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा कहाँ पर अनवाइंडिंग हो रही है, कहाँ पर बिल्डअप हो रहा है, ठीक है। दोनों की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। एंड गाइस चेक करोगे इस तरीके से मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं ऑप्शन बायर के लिए Oi Pulse अच्छा है। अगर आप हेजिंग करना चाहते हो तो वहां पर आपको सेंसिबल में क्या मिल जाएगा, अपनी खुद की स्ट्रेटेजी वहां पर मिल जाएगी, आप अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हो, ठीक है। यहीं पर आते हैं तो आप चेक करोगे स्ट्रेटेजी बिल्डर, यहीं पर आ जाते हैं, जस्ट वेट, यहाँ चेक करोगे ना तो यहाँ पर मिल जाता है sell put bull call spread. ये मुझे यहाँ पर अच्छा लगता है। अगर आप हेजिंग करते हो तो ये चीज़ आपके लिए अच्छी रहेगी, ऑप्शन बायर के लिए चीज़ हेल्प करेगी। बट अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो गाइस आपको कहीं ना कहीं बुल कॉल स्प्रेड मिल जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि आप क्या कर सकते हो, कौन सा कॉल आपको सेल करना है, कौन सा कॉल आपको बाई करना है, बुल बटरफ्लाई आपको मिल जाएगा। ये प्रॉपर अगर हेजिंग करते हो यहाँ पर आपको प्रॉपर मिल जाएगी, ठीक है। इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने कोर्स बना के रखा है, हम आने वाले टाइम पे ये सब कुछ बता देंगे। तो कहना चाहता हूँ अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है ना। अब यहीं पर आ जाते हैं, देखो ये आपको देखने को मिलता है और साथ में एडवांस चार्ट को आप चेक कीजिए, ठीक है, क्या क्या मिलता है। देखो जब आप ओपन करते हो ना तो यहाँ पर आप चेक करो क्या चीज़ देखने को मिल रही है। यहाँ पर O S P L volume, आपको पता है जब 50 के का वॉल्यूम जाता है तो मार्केट में ऊपर जाता है। जैसे हम चेक करोगे मार्केट यहाँ से ऊपर गया था। तो ये कुछ इंडिकेटर जो होते हैं ये आपको Oi Pulse देता है। इसके बारे में शॉर्ट वीडियो बना चुका था, super trend, V W M A, V W F यानी वी वेब, ठीक है, यहाँ पर। और यहाँ पर दो इंडिकेटर मिल जाते हैं, मैंने आपको बताया भी था, मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, ओ एस पी एल, ठीक है। यहाँ पर सिग्नल वॉल्यूम ये मिल जाता है कि आप सिग्नल इसमें देख सकते हो। बट गाइस देखो मैंने यूज़ नहीं किया है, मुझे स्कैल्पिंग नहीं करना है। मैं तो गाइस कहीं ना कहीं ट्रेड निकालता हूँ और मुझे ट्रेड लग जाता है, मुझे डेटा मिल जाता है कि हाँ यहाँ पर बिल्डअप हो रहा है, तो मैं पोजीशन बना के अपना प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ, बट मैंने इसको यूज़ नहीं किया है, ठीक है। अब यहीं पर बात करते हैं Connecting Dots चेक करोगे तो अब टाइम के हिसाब से ये पंद्रह मिनट का जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव है नेगेटिव है, आप चेक कर सकते हो। सुपर ट्रेंड कहाँ पर चल रहा है, आर एस आई कहाँ पर है, न्यूट्रल है, ऊपर है, आर एस आई के ऊपर है, वी वेब क्या चल रहा है, ओपन इंटरेस्ट क्या चल रहा है, ये आपको दिखाता है, ठीक है ना। अब यहीं पर जब डैशबोर्ड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको डाउ फ्यूचर की चार्ट दिखा देगा, निफ्टी फिफ्टी आपको दिखा देगा, बैंक निफ्टी आपको दिखा दे दिखा देगा। मतलब शुरुआत में आपको चार्ट यहाँ पर दिखा देता है कि डाउ फ्यूचर ऊपर है और निफ्टी फ्यूचर भी ऊपर है और बैंक निफ्टी फ्यूचर भी ऊपर है। तो कहीं ना कहीं आप अच्छा खासा प्लान कर सकते हो, ठीक है।
अब आ जाते गाइस, बहुत सारे टॉपिक है, मैं आपको बताऊंगा ना तो पूरा कोर्स बन जाएगा। अगर आप कमेंट करते हो ना मैं पक्का आने वाले टाइम पर हर एक पॉइंट आपको बता दूंगा, ठीक है ना। अब गाइस बात करते हैं कि आपको कौन सा लेना चाहिए, ठीक है। मैं पहले बता चुका हूँ, अगर आप ऑप्शन बायर हो, ठीक है, ऑप्शन बायर हो, आपके पास फंड ट्वेंटी के से ऊपर है तो आप Oi Pulse पर जाओ, आप Oi Pulse पर जा सकते हो। अगर आपके पास दस हज़ार का फंड है, दस हज़ार रुपये आपके जेब में रखे हुए हैं, तो आप किसी पर भी मत जाओ, ना तो सेंसिबुल्स लो ना Oi Pulse लो। उसके रीजन क्या है मैं आपको बताता हूँ। आप पहले प्रैक्टिस करो चार्ट पर, आप पहले चार्ट को बैक टेस्ट करो, छः महीने का चार्ट पूरा बैक टेस्ट करो, फिर बैक टेस्ट करने के बाद में दो तीन ट्रेड लो, फिर जब कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस बढ़ाने के चक्कर में Oi Pulse पर आप जा सकते हो। क्योंकि अब गाइस पता है जो डेटा होता है ना, ये डेटा फ्री पर फ्री में भी अपलोड है, Options Chain फ्री में भी आपको दिख जाएगी, ठीक है ना। तो बहुत सारे चीज़ें हैं, बहुत सारी वेबसाइट जहाँ पर आपको फ्री डेटा मिल जाता है। तो अगर आपको पाँच हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये, तो पैसा मत बिगाड़ो, पैसा अपने ऊपर मत बिगाड़ने के बजाय कुछ टाइम चार्ट को दो, चार्ट को रीड करो, सीखो, तब जाके Oi Pulse पर आओ, ठीक है। अब गाइस ये जो फीचर थे मैंने आपको बता दिया, अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो आप जा सकते हो सेंसिबुल पर, अगर आप ऑप्शन बायर हो तो वहाँ पर भी जा सकते हो, वहाँ पर काफ़ी हेल्प हो जाएगी, पर वहाँ पर आपको थोड़ा डेटा कम मिलेगा और यहाँ पर थोड़ा डेटा आपको ज़्यादा मिलेगा। दोस्तों ये था वीडियो, मैंने आपको बता दिया है क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा।